Hello everyone, welcome in this video. आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं D.A.V Class-6 का S.ST lesson number 7। इसका एक पार्ट मैं पढ़ा चुकी हूँ, आज हम इसका आगे से पढ़ेंगे, जहाँ तक मैं पढ़ा चुकी हूँ उसके आगे से। तो आज हम पढ़ेंगे नेचुरल वेजिटेशन के बारे में। नेचुरल वेजिटेशन का मतलब है प्राकृतिक वनस्पति, यानी कि जो नेचुरली अपने आप उग जाते हैं, जो ह्यूमन के द्वारा लगाया नहीं जाता है बल्कि वो खुद उग जाते हैं वहाँ के क्लाइमेट के अकॉर्डिंग। जैसे जंगल वगैरह होते हैं, झाड़ वगैरह होते हैं, वो सब वो लगाए नहीं जाते किसी के द्वारा, बल्कि वो अपने आप उगे हुए रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसको। उससे पहले अगर आप लोग जो कोई भी न्यू दे, पहली बार देख रहे हैं इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर भी करें, और चैप्टर को समझने के लिए पूरी वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखें। और S.ST का मैंने लगभग सारे चैप्टर्स के वीडियोज़ जो है अपलोड किए हुए हैं, आप उसको देखें ताकि आपको अच्छे से चैप्टर समझ में आए। उसके बाद आप उसका question answer सॉल्व कर सकें, और question answer भी अवेलेबल है चैनल पर सभी चैप्टर्स के। तो आइए शुरू करते हैं। The natural vegetation is directly affected by the variation in the climate condition in India. तो जो नेचुरल वेजिटेशन है, प्राकृतिक वनस्पति जो है, वो डायरेक्टली किसके द्वारा प्रभावित है? तो इंडिया का जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उससे प्रभावित है, क्योंकि इंडिया जो है एक बहुत बड़ा देश है, तो और वहाँ के अलग अलग जगह पे अलग अलग तरह का क्लाइमेट है, अलग अलग मौसम है, कहीं ठंड ज़्यादा है तो कहीं गर्मी ज़्यादा है। तो उसके अकॉर्डिंग जो है सो ये जो नेचुरल वेजिटेशन है वो भी जो है उससे प्रभावित होता है। We there therefore have various types of natural vegetation. तो इस प्रकार से जो है इसको क्या हमारे पास जो है सो बहुत तरह के नेचुरल वेजिटेशन के टाइप हैं। The type of vegetation changes with the change in the amount of rainfall and temperature. तो ये जो वेजिटेशन है ये बारिश की मात्रा यानी कि बारिश कहाँ कम कहीं ज़्यादा अगर हो रही है उस पर, और जो टेम्परेचर है कम या ज़्यादा उस पर डिपेंड करता है। उसके अकॉर्डिंग जो है सो अलग-अलग एरिया में जो है वो अलग-अलग टाइप के वेजिटेशंस पाए जाते हैं। Relief features and the type of soil also influence the growth and variety of plants. तो जो रिलीफ फीचर हैं और जो सॉइल्स हैं ये इन ये भी जो है सो प्रभावित करते हैं अलग-अलग वैरायटी के ये प्लांट्स को उगने में। The natural vegetation of India may be divided into 5 groups. तो इस प्रकार से जो अलग-अलग एरिया में अलग-अलग टाइप्स के वेजिटेशंस पाए जाते हैं तो उसको 5 भागों में डिवाइड किया गया है, 5 पार्ट्स में उसको बांटा गया है अलग-अलग एरिया के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग और रेनफॉल के अकॉर्डिंग और सॉइल के अकॉर्डिंग, इन सब के अकॉर्डिंग जो है सो उनको 5 कैटेगरी में बांटा गया है। तो पहला फर्स्ट क्या है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी कि tropical evergreen forest, they are also called tropical rain forest. इन्हें क्या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। They grew in the region of heavy rainfall over 200 centimetre per annum. यानी कि ये जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं ये वैसे क्षेत्र में पाए जाते हैं जहाँ पर पर एनम यानी कि साल भर में जो है वो लगभग 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है।
Andaman and Nicobar Islands, the Western Ghats and the north eastern hilly parts are the major area where these forests are found. तो इस प्रकार के जो फॉरेस्ट्स हैं वो, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं अंडमान निकोबार में, वेस्टर्न घाट में और northern north eastern hilly parts में। This forest are dense and remain green throughout the year. और ये जो जंगल होते हैं जहाँ पर वार्षिक वर्षा होती है पर एनम जो है 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है, तो इस कारण से क्या होता है कि यहाँ यहाँ ये जो जंगल यहाँ हमेशा जो है सो हरा भरा रहता है और हरा भरा रहता है और बहुत घना रहता है, डेंस रहता है और बहुत हरा भरा रहता है पूरे साल, मतलब कि ये ग्रीन रहता है, हरा भरा रहता है, पत्ते इसके नहीं झड़ते हैं। The trees are tall with hardwood. जो यहाँ के पेड़ होते हैं वो कैसे होते हैं, बहुत लंबे होते हैं और हार्डवुड होता है उनका। और इस एरिया में पाए जाने वाले, इस जंगल में पाए जाने वाले पेड़ों की कुछ प्रजातियाँ क्या क्या हैं, महोगनी, रोज़वुड, इबोनी और बम्बू। ये सब जो है सो कुछ स्पेशल, ये सब कुछ जो है ट्रीज के स्पीसीज हैं। अब नेक्स्ट कैटेगरी जो है फाइव फाइव भागों में बांटा गया है, तो उसमें फर्स्ट के बारे में हमने पढ़ लिया। अब सेकंड है tropical deciduous forest. This forest are the typical monsoon forest. ये क्या है, टिपिकल मानसून फॉरेस्ट है। They grow in the areas where amount of rainfall is between hundred centimetre to two hundred centimetres. तो ये पेड़ कहाँ पाए जाते हैं, जहाँ पर रेनफॉल जो है वो 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच पर एनम होता है। They cover major part of India. और ये इंडिया का एक बहुत बड़ा पार्ट को कवर करते हैं। इंडिया के ज़्यादातर पार्ट में जो है वो मानसून फॉरेस्ट से पाए जाते हैं। Some of the areas are the north eastern part of the peninsular plateau covering Jharkhand, Chhattisgarh, Odisha and the eastern Maharashtra. तो इसमें जो है सो कुछ पार्ट जो है नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट शामिल है, इसमें पेनिनसुलर प्लेट्यू शामिल है जिसमें कि झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और ईस्टर्न महाराष्ट्र का एरिया आता है जहाँ पर ये फॉरेस्ट पाए जाते हैं। The other areas include eastern slopes of the Western Ghats in Karnataka, Tamil Nadu and northern plains. और इसके अलावा भी और भी कुछ एरियाज हैं जो इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, वो क्या है, eastern slopes of Western Ghat का कर्नाटक में और तमिलनाडु और नॉर्थन प्लेन्स भी है। The trees in this forest shed their leaves during the dry season. तो इस जंगलों इन जंगल में जो पाए जाने वाले पेड़ हैं वो गर्मी गर्मी के दिन में यानी ड्राई सीजन में अपने पत्ते जो हैं वो गिरा देते हैं, सूख के गिर जाते हैं। बाद में फिर इनके नए पत्ते आते हैं लेकिन गिर जाते हैं। जो पहले हमने पढ़ा था फर्स्ट टाइप जो था उसमें क्या होता है कि ये पूरे साल जो है ये हरा रहता है, इसके पत्ते पूरे साल मतलब गिरते रहते हैं, निकलते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है कि पूरा एक बार गिर जाए। लेकिन जो ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट होता है इसमें क्या होता है कि एक बार पूरे पूरे पत्ते सारे गिर जाते हैं, उसके बाद एक साथ, उसके बाद फिर सब निकलते हैं।
तो इस टाइप के जंगल में पाए जाने वाले कुछ पेड़ पेड़ों की जो प्रजातियां हैं वो कौन कौन सी हैं? साल, टीक, शीशम, पीपल, सैंडलवुड, जामुन। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज है ट्रीज की। Some of the species are economically valuable and very useful. इनमें से कुछ स्पीसीज जो हैं वो आर्थिक रूप से बहुत ही वैल्यूएबल है और बहुत ही यूज़फुल है, जैसे कि सैंडलवुड जो है, चंदन की लकड़ी, ये बहुत ही महंगी बिकती है, तो ये आर्थिक रूप से काफ़ी वैल्यूएबल है, इकोनॉमिकली वैल्यूएबल है। नेक्स्ट थर्ड हमारा है द थॉर्नी फॉरेस्ट, यानी कि कांटेदार जंगल। They grow in the areas where rainfall is scanty and less than fifty centimetre. यानी कि ये, ये जो थॉर्नी फॉरेस्ट होते हैं ये कैसे एरिया में पाए जाते हैं? जहाँ पे रेनफॉल जो होता है बहुत कम होता है, यानी कि फिफ्टी सेंटीमीटर से भी कम होता है। The trees are of small size and scattered over a large area. यहाँ के जो पेड़ होते हैं ये बहुत छोटे साइज़ के होते हैं और एक बड़े एरिया में फैले हुए रहते हैं। In this parts thorny bushes and cactus plants grow well. यानी कि इस इन पार्ट्स में कैसे पेड़ पेड़ पाए जाते हैं, मतलब कि थॉर्नी बुशेज वाले, यानी कांटेदार झाड़ियाँ, जैसे कि कैक्टस का प्लांट है, वो सब ऐसे एरिया में पाए जाते हैं। The trees like kikar, babul, khair, date palm are found in areas where rainfall range between forty centimetre to fifty centimetre. तो जहाँ जिस एरिया में जो रेनफॉल है वो फोर्टी सेंटीमीटर से फिफ्टी सेंटीमीटर के बीच है, तो वहाँ पर ये सारे पेड़ पाए जाते हैं, जैसे कि कीकर, बबूल, खैर, date palm. This forest are found in Rajasthan, Haryana, Punjab and western parts of Gujarat. और ये forest Rajasthan, Haryana, Punjab, western part जो गुजरात का है वहाँ पर पाए जाते हैं। They are also found in the interior parts of the Deccan plateau. और ये दक्कन प्लेट्यू के इंटीरियर पार्ट्स में भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट है द टाइडल वेजिटेशन और मैंग्रोव्स, यानी कि टाइडल वेजिटेशन यानी कि समुद्र के किनारे जो उगने वाले वनस्पति हैं, या फिर उनको मैंग्रोव्स भी कहा जाता है। The mangrove vegetation grows well in the low lying delta region along the eastern coast of India. तो ये मैंग्रोव होते हैं ये कहाँ पे उगते हैं? ये इंडिया का जो ईस्टर्न कोस्ट है, पूर्वी तट, यानी कि ये इंडिया का ये है ईस्टर्न कोस्ट, तो इस एरिया में ये लो लाइंग डेल्टा रीजन में उगते हैं, जहाँ पर क्या होती है, नदियाँ जो आकर के समुद्र में मिलती हैं, तो उससे पहले का जो डेल्टा वाला रीजन है वहाँ पर ये पाए जाते हैं। The delta region of Ganga, Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri are flooded by tidal waves. तो जो इनमें से जो गंगा नदियाँ हैं, गंगा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सब क्या होती है, बाढ़ का पानी को लहरों के साथ जो है सो बहुत सारा मतलब कि मिट्टी वगैरह जो लेके आती है, उसके कारण से वहाँ पर डेल्टा बन जाता है।
The tidal vegetation grows in swamps and marshes of salt and fresh water. तो जो टाइडल वेजिटेशन है मैंग्रोव्स, ये कहाँ पर उगता है? तो ये swamps and marshes of salt fresh water, यानी फ्रेश वाटर होता है और वहाँ पर वाटर कैसा होता है, थोड़ा सा मिट्टी दलदली मिट्टी होती है, वैसे जगहों पर ये उगता है। Mangrove is a typical vegetation. Mangroves क्या है, एक टिपिकल वेजिटेशन है, यानी सामान्य वनस्पति है। Sundari is the most important tree of this forest, that is why tidal forest is Ganga delta have been named as Sundarban. तो इस एरिया में पाई जाने वाला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्री है जिसका नाम है सुंदरी। तो इसी सुंदरी के नाम से ये जो गंगा डेल्टा का रीजन है उसका नाम सुंदरबन पड़ गया है। नेक्स्ट हमारा है द माउंट वेज माउंटेन वेजिटेशन, यानी पहाड़ी इलाके के वनस्पति। In the Himalaya mountains the vegetation changes according to the altitude, यानी कि हिमालय रीजन में जो वेजिटेशन है वो ऊंचाई के अनुसार बदलते जाते हैं कि इतने ऊंचाई पे अलग तरह के, इतने ऊंचाई पे अलग तरह के, ऊंचाई का अलग अलग रेंज बना हुआ है कि यहाँ से इतना तक जो जाते हैं तो वहाँ पे अलग तरह के पेड़ पाए जाते हैं, फिर उससे ज़्यादा ऊंचाई बढ़ने पर वहाँ अलग है, उससे ज़्यादा ऊंचाई बढ़ने पर अलग है, इस टाइप के होते हैं। It is because the temperature and rainfall decrease with height, यानी कि ये टेम्परेचर और हाइट के बढ़ने के साथ ही जो रेनफॉल है वो भी कम होता है, तो उसी के कारण ऐसा होता है। There are different belts of vegetation, और इसमें क्या है, अलग अलग बेल्ट है वेजिटेशन के। जैसे कि मैंने अभी बताया ये ऊंचाई के हैं तो ऐसे ऐसे करके अलग अलग बेल्ट है कि इतना ऊंच से इतना ऊंचाई तक, फिर इतना, ये इसको एक बेल्ट कहा गया कि इस एरिया में जितने भी पेड़ हैं वो एक जैसे साइज़ के होंगे, फिर इधर जो है वो एक जैसे टाइप्स के पाए जाएंगे वेजिटेशन जो है, क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है, टेम्परेचर भी कम होता जा रहा है और रेनफॉल भी डिक्रीज होता जाता है। At the foothills up to the height of one thousand metres monsoon forests are found, यानी कि पहाड़ी इलाकों में थाउजेंड मीटर्स की ऊंचाई तक मानसून फॉरेस्ट पाए जाते हैं। Sal, teak, sheesham are the main species of trees. As we climb higher, जैसे ही हम इससे ज़्यादा ऊपर की ओर जाते हैं, the monsoon forest are replaced by trees having broad leaves. जो मानसून फॉरेस्ट हैं वो रिप्लेस हो जाते हैं और उसकी जगह पर अब कैसे पेड़ हमें मिलते हैं, जिनके पत्ते क्या होते हैं, ब्रॉड होते हैं, जैसे कि ओक, चेस्टनट, पाइन, ये सब वहाँ पे पाए जाते हैं। This type of forest are found up to the height of two thousand metres, और इस तरह के पेड़ टू थाउजेंड मीटर्स की ऊंचाई तक पाए जाते हैं, यानी कि थाउजेंड मीटर तक तो इससे लेकर के टू थाउजेंड के बीच में ऐसे पेड़ पाए जाते हैं। The belt of coniferous trees starts from height of sixteen hundred metre up to thirty three hundred metres. तो जो कॉनिफेरस ट्री का बेल्ट है, कॉनिफेरस ट्री जैसे कि आपने देखा होगा पहाड़ी इलाकों में ऐसे ऐसे पेड़ होते हैं कोन की तरह, इसे कहते हैं कॉनिफेरस ट्री। तो ये कॉनिफेरस ट्री जो है वो सिक्सटीन हंड्रेड मीटर ऊंचाई से लेकर के थर्टी थ्री हंड्रेड मीटर्स की ऊंचाई तक पाए जाते हैं। Pine, spruce, silver fir, Cedar are the main species of the trees found in this forest. तो इन फॉरेस्ट में पाए जाने वाले जो कुछ स्पीसीज हैं ट्रीज़ के वो ये हैं। The coniferous belt is succeeded by the alpine vegetation which includes all small trees, grasses and mosses. तो उसके बाद जो कॉनिफेरस बेल्ट जो है उसके बाद जो आता है एरिया, यानी कि ये कॉनिफेरस फेरस वाला बेल्ट है, इसके बाद जो ऊपर वाला एरिया आता है तो यहाँ पे अल्पाइन वेजिटेशन पाया जाता है, जिसमें स्मॉल ट्रीज होते हैं, ग्रासेस होते हैं और मॉसेज होते हैं। Now do you know the bark of the birch tree, यानी बिर्च ट्री का पेड़ के ऊपर से उसकी छाल छाल उखड़ती है ना, किनारे से जो होती है पपड़ी ऐसी, तो जो बिर्च ट्री होती है उसकी छाल है कॉमनली नोन एज भोजपत्र, उसको भोजपत्र के नाम से जाना जाता है। Was used for writing manuscript in ancient India. तो जो बिर्च ट्री था उसकी छाल को एंशियंट टाइम में भोजपत्र यानी पेज के पेज बना करके उसका यूज़ किया जाता था लिखने के लिए। उसे क्या उस तरह के पेज पर लिखे हुए उस लिखा हुआ उस तरह का पेज को मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता था। नेक्स्ट है कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट। तो अभी हमने देखा कि कितने टाइप्स के हमारे यहाँ फॉरेस्ट पाए जाते हैं, अलग अलग वनस्पति पाई जाती है। अब हम देखेंगे कि कंजर्व करने की हमें क्या ज़रूरत है फॉरेस्ट को। The cutting of forest ruthlessly, that is deforestation, has created many problems such as increase in soil erosion, flood, landslide and extension of desert area. Different types of pollution have considerably increased. All this disturb, uh, disturbs the ecological balance on the earth. तो जो हम पेड़ को बहुत ही रूथलेसली माने कि बेरहमी से काटते जाते हैं तो क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन हो जाता है, यानी कि जंगल सारे ख़त्म होने लगते हैं। इससे क्या होता है कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स आती हैं सामने, जैसे कि क्या होता है, सॉइल इरोजन होता है, फ्लड्स आते हैं, बाढ़ आते हैं, लैंडस्लाइड्स होते हैं और बहुत बड़ा एरिया जो है क्या हो जाता है, डिज़र्ट का एरिया बन जाता है। और डिफरेंट टाइप्स के पॉल्यूशन भी जो हैं वो बढ़ने लगते हैं। ऑल this disturb the, और ये सब क्या करता है, इकोलॉजिकल बैलेंस जो है अर्थ का उसको डिस्टर्ब करता है। The forest are the source of various products. जो जंगल है वो बहुत तरह के प्रोडक्ट्स का सोर्स है। वी गेट टिम्बर, हमें जंगल से क्या क्या मिलता है, we get timber, wood for paper industry, paper industry जहाँ पे पेपर बनते हैं उसके लिए हमें लकड़ी मिलती है। वैल्यूएबल हर्ब्स मिलते हैं, मेडिसिन्स मिलते हैं, lac, resin, gum etcetera from them. Forests help in maintaining an ecological balance as trees help in purifying the air. तो जंगल जैसे कि इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन करते हैं और साथ साथ वो क्या करते हैं, एयर को प्यूरिफाई भी करते हैं। They reduce temperature and increase the amount of rainfall. ये क्या करते हैं, टेम्परेचर को रिड्यूस करते हैं, यानी कि ज़्यादा गर्मी नहीं बढ़ने देते हैं ज़्यादा पेड़ रहेंगे तो, और ज़्यादा पेड़ रहने पर फिर क्या होता है कि ज़्यादा बारिश होती है। तो इससे क्या होता है कि पेड़ अगर हैं तो ज़्यादा बारिश होगी, ज़्यादा बारिश होगी तो ज़्यादा गर्मी नहीं होगी, तो इसलिए ये टेम्परेचर को रिड्यूस करते हैं और रेनफॉल को इंक्रीज़ करते हैं। Forest are also the habitat of wild life. Forest जो है जंगल, वो वाइल्ड लाइफ का हैबिटेट भी है, उसका आवास भी है, निवास स्थान भी है। It is therefore necessary to conserve the protect sorry it is therefore necessary to conserve and protect the forest cover. तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हम जो है फॉरेस्ट कवर को को कंजर्व करें और प्रोटेक्ट करें। The programs of planting more and more trees, हमें बहुत सारे प्रोग्राम्स करने चाहिए जिसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने का हो। That is afforestation must be launched on war footing to increase the forest cover. तो इसमें क्या होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ जो है सो उनको हमें लगाना चाहिए ताकि जंगल जो है वो बढ़ बढ़ सके। The forest should be saved from fire. और जंगलों को हमें आग से ही बचाना चाहिए। जंगलों में कभी आपने न्यूज़ में सुना होगा, अगर न्यूज़ सुनते होंगे तो, कि कई बार जंगलों में आग लग जाती है तो उससे पूरे जंगल जो है जंगल तो जल ही जाता है और उसमें रहने वाले जितने भी जीव हैं वो भी जो है उससे काफ़ी उनको भी नुकसान होता है, बहुत से मर भी जाते हैं, भाग नहीं पाते हैं। तो तो इसलिए जंगल को हमें फायर से बचाना चाहिए। The cutting of trees for fuel should be prohibited and the use of other substitutes such as LPG, gobar gas etcetera should be encouraged for cooking. तो खाना बनाने के लिए जो पेड़ों को काटा जाता है तो उससे हमें जो है उस पर प्रतिबंध लगाना चाहिए और उसकी जगह हमें लोगों को दूसरे ऑप्शंस देने चाहिए कि हम उन लोगों को इनकरेज करना चाहिए कि वो एलपीजी का, गोबर गैस आदि का इस्तेमाल करें, ना कि पेड़ों को काटें। नेक्स्ट है, do you know in India the forest conservation act was introduced at last in 1980 to protect and conserve the forest. तो इंडिया में फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट जो है वो लागू तो हुआ लेकिन काफ़ी देर से हुआ, जो कि 1980 में लागू हुआ फॉरेस्ट को कंजर्व करने और प्रोटेक्ट करने के लिए। नेक्स्ट हमारा है वाइल्ड लाइफ। तो आज की इस वीडियो में हम यहीं तक पढ़ेंगे, ये वाइल्ड लाइफ के बारे में है, हम नेक्स्ट पार्ट में इसके पार्ट थ्री में पढ़ेंगे। तो जिन्होंने पहला पार्ट नहीं देखा है वो playlist में जा कर के वहाँ से देखें और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जब इसका नेक्स्ट पार्ट थ्री अपलोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। Thanks for watching.